जल्दबाजी चलो यार इतना वजन कंथे पलादा हुआ है और तुम धीरे धीरे चल रहे हो थोड़ा कदम जल्दी जल्दी बढ़ाया करो राहुल जल्दबाजी तो मचाओ मत ठीक है थोड़ा सा हीट नहीं है जो जल्दबाजी मचाके खतम हो जाएगा इतना सारा भट्टे का हीट होना है और तुम कहरो जल्दी जल्दी करो अरे आराम आराम से करो ताकि ठका भी न लगे और काम भी हो जाए राहूल वैसे मोदी जी सही कह रहे जल्दबाजी मचाने से कोई काम जल्दी से नहीं हो जाता अब इतनी इते हैं तो आराम आराम से करेंगे जबी तो होगा इतनी जल्दबाजी मचाओगे तो कैसे काम होगा ठक के और बैठ जाओगे उसके बाद कल बोलोगे मैं आओंगा नहीं काम पे योगी जी तुम भी अजीब बात करते हो यार अरे एक काम में क्या पूरा साल लगा देंगे तब कैसे घर का खर्चा चलेगा है तुम बताओ कम से कम इस काम को जल्दी खतम करेंगे तो फिर दूसरे भटे कट भी ठेका ले लेंगे वहां का भी इंट निकाल देंगे जल्दी जल्दी राहूल तुम्हे जल्दबाजी मचाना है तो तुम मचाओ भाई मुझे नहीं मचाना मुझे तो आराम आराम से काम करना है यार यह इंट का काम है, कहीं यह काद इंट इदो दो फिसल गया, पैर पे गिर गया तो पैर के तो लेने देने पर जाएंगे, फिर चलो बैठ के दवा कराओ डाक्टर के पास योगी जी तुम सही कह रहे हो जल्दबाजी का काम सैतान का होता है हम तो इंसान है आराम आराम से करेंगे और ऐसे जो हमने ठेका लिया हुआ ही धोने का इसका रेट अच्छा खासा है अगर जो दो दिन फालतू भी लग जाएंगे तो कोई नुकसान होने वाला नहीं है हमको मोदी जी ये चीज़ आपको पहले बताना था कि हमने रेट ठीक ठाग ले रखा है जल्दबाजी मत मचाओ अगर जो एक दो दिन फालतू भी लग जाएंगे तो हमारा कोई नुकसान नहीं होने वाला है लेकिन अब रेट की बात तुम आब बता रहे हो हमसे कि रेट ठीक प्राहुल तुमने कभी हमसे रेट के बारे में पूछा नहीं तो हमने तुमको बताया नहीं और आज ही बता देता हूँ अगला काम जो है हमने अखलेश के भठी का ले रखा है वहां का भी इट सारा निकाल के ढोना है तो वहां का भी रेट ठीक ठाक ही मिला हुआ परेशा दोस्तों अगर जो आप लोगों के पास कोई काम हो तो हमें जरूर बताना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यबाद